हेई फ्रेंज, वेलकम तू माई चैनल, लेटर्स तू लाइफ स्टूडियो शिट यार, मेरा वाइफाई बहुत स्लो है, मैं एक मूवी ठीक से डाउनलोड नहीं कर पा रहे हूँ दोस्तो, वाइफाई के बारे में ऐसी कई वाते तो सुनी ही होगी आप लोगों ने पर फिक्र करने की कोई बात नहीं है, वाइफाई से कई गुना ज़्यादा फास्ट लाइफाई आ गया है आज हम ये वीडियो में लाइफाई टेकनलोजी क्या है उसके बारे में बात करेंगे लाइफाई का पूरा नाम लाइट फिडिलिटी है इसकी शुरुवात जर्मन प्रोफेसर हेरल्ड हस ने की थी वाइफाई यानि वाइरलेस फिडिलिटी रेडियो फ्रीक्वेंसी पर आधारित है और लाइफाई यानि लाइट फिडिलिटी प्रकाश पर आधारित है 2011 में उन्होंने ये बताया कि हम कैसे लाइट की मदद से कम्मिनिकेशन अचीव कर सकते हैं और वो लगातार उस पर रिसर्च करते रहे फाइनली कुछ मन्थ पहले लाइफाई की टेस्टिंग हुई है और वो वाइफाई की तुलना में 100 गुना तेजी से डेटा आदान प्रदान करने में सक्षम है तो चलिए दोस्तों देखते हैं लाइफाई वाइफाई के मुकाबले कितना एडवांस है लाइफाई VLC के कंसेप्ट पे काम करता है VLC means Visible Light Concept सपोज एक LED पे Constant Input Power दिया जाए तो वो Constant Output Power देता है लेकिन अगर Input Power चेंज करते हैं तो Output Power भी चेंज होता है और फिर ये जितना जल्दी ही करते हैं उतना ही जल्दी जल्दी चेंजिस भी होते हैं और इस तरह आप एक Communication कर सकते हैं जिस तरह आपके TV का Remote काम करता है कुछ-कुछ उसी तरह ये भी काम करता है इसके अलावा लाइफाई एक Facility देता है Rooming की इसका मतलब अगर आप Light Source के नीचे है और आप Move कर रहे हैं तो आपका Connection कटेगा नहीं अगर आप एक Light Spot से निकल के दूसरे Light Spot में जाएंगे वो Automatically दूसरे Light Spot को Switch कर देगा Wireless Signals Spread होते हैं अगर हम Router लाएंगे तो उसके सिगनल चारो डिरेक्शन्स में फैलेंगे ऐसे में जो सिगनल मेरे पास नहीं आ रहे हैं वो मेरे लिए Waste है जबकि लाइफाई रूम के Light पर आधारित है और उसका हम Specific Point पर Target भी कर सकते हैं इससे Data Density बढ़ जाती है Means हम कम एरिया में ज़्यादा Data Transmit कर सकते हैं Waste Age comparatively बहुत कम होता है लाइफाई टेकनलोजी के फाइदे लाइफाई की स्पीड वाइफाई के मुकाबले 100 गुना जादा है Wi-Fi की Radio Frequency दीवाल को Cross कर सकती है यानि आपके बाजू अला भी आपका Wi-Fi यूज कर सकता है पर Li-Fi प्रकाश पर आधारित है जो दीवाल को Cross नहीं कर सकता जिससे आपकी Privacy strong बनी रहती है No Radiations Li-Fi लाइट पे Based है और लाइट से हमें कोई Negative Radiations का खत्रा नहीं है जो Normal Environmental Safety प्रदान करता है जबकि Wireless Medium Radio Frequency पर आधारित है जिससे हमें Radiations की Problem हो सकती है तो दोस्तों ये थी कुछ Information Li-Fi के बारे में उम्मीद करते हैं कि Li-Fi Technology हम तक भी बहुत ही जल्दी पहुँचे लोटेंगे एक नए Interesting वीडियो के साथ तब तक स्क्रीन पे दिखाए हुए दूसरे इंट्रेस्टिंग वीडियो देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू बाबाई